डॉक्टर साहब, आज आज़म सवाती साहब ने जो बातें की, बड़ी कंफ्यूजन पैदा हुई। जब उन्होंने ये बात की कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्रुरी किस तरह हुई, मुझे पता है, मैं ये राज कभी सामने नहीं लाऊंगा। तो अवाम ये जानना चाहती है कि आईनी इदारे के सरबरा को लगाते हुए, उनको उनका नाम फाइनल करते हुए आखिर ऐसे क्या कॉम्प्रोमाइज़ थे जो आप लोगों को करने पड़े? मेरिट पर कॉम्प्रोमाइज़ किया आप लोगों ने क्या?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया शाजिया। शाजिया देखिए, इस सवाल का जवाब तो आपको आज़म सवाती साहब दे सकते हैं। उनकी इन्फॉर्मेशन में जो चीज़ होगी वो मैं तो आपको नहीं बता सकता, उनकी इन्फॉर्मेशन में होगी वो बिल्कुल। वो कह रहे हैं तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि वो एक सिक्का बंद आदमी है और वो जो बात कहते हैं बड़े वसूख से और एक पढ़े लिखे ईमानदार और सिक्का बंद आदमी है।
तो इसका मतलब ये हुआ कि प्राइम मिनिस्टर साहब को भी नहीं पता, जो चीज़ें उनको पता है, फाइनलाइज सुन लेना, फाइनलाइज प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं, राज उनको पता है, कॉम्प्रोमाइजेस क्या हुए उनको पता है, जो लगा रहा है उसको नहीं पता।
अब बात जो आपने सारा अपना बयानिया दिया, बात सुन लीजिएगा
ये बड़ी अजीब सी बात लगती है डॉक्टर साहब।
जी अच्छा, चले मैं आगे चलता हूँ। उसका मैंने जो जवाब आपको देना था वो दे दिया। कुछ बातें होती हैं कि वो आ, मेरा ख्याल है जिसने की वही एक्सप्लेन करे तो वही अच्छा होता है, और जब कोई अच्छा सा जवाब दे तो वो जवाब लेके आगे चलते हैं, जो मेन मुद्दा उसके ऊपर आते हैं।
लेकिन डॉक्टर साहब कुछ चीज़ों की वजह से पूरी हुकूमत की कारकर्दगी पर एक सवालिया निशान खड़ा हो जाता है सर।
तो मैंने आपको बड़ा किस चीज़ की वजह से मैडम?
इस तरह के बयानात की वजह से एक सवालिया निशान तो खड़ा हुआ ना प्राइम मिनिस्टर साहब पर कि भाई उन्होंने लगाया था।
मैंने मैंने मेरा ख्याल मेरा ख्याल आपका आपका और मेरा एक माजी है, फिर मेरी आपकी नोकझोंक हो जाती होती है। मैंने इसलिए आपको बसाद एहतराम कहा कि जो सवाल का एक पॉइंट ऑफ व्यू सवाती साहब ने उठाया, बहुत ही दस ब दस आपसे गुजारिश की कि उसका जवाब वो दे सकते हैं।
जी।
अब सहाफियाना तरीके से मैंने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी।
अच्छा।
अब अगर आप बार बार मुझे हचकोले देंगी तो फिर मैं कुछ कहूँगा, फिर आप गुस्सा करेंगी। तो जो आपका सहाफियाना राइट था सवाल पूछने का, आपने पूछा, मेरा जो जिम्मेदारी थी मैंने जवाब दिया।
चलिए आप कह लें
अब आगे बात करने दें।
जी।
मेरे ख्याल है जो असल मुद्दा है कि वोट कैसे होना चाहिए, इलेक्शन कैसे होना चाहिए, उस पर बात आनी चाहिए। मैं उस मौजू के ऊपर आज़म सवाती साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कल वो दोबारा करेंगे, आपको उनका नंबर दे देता हूँ, सुबह उन्हें अपने शो पे लें और उनसे ये सवाल करें, वो आपको इंशाल्लाह ज़रूर जवाब देंगे।
है नंबर मेरे पास, पूछ लूंगी मैं खुद।
जिस चीज़ के प्रीवी वो है उसका मैं जवाब आपको नहीं दे सकता।
ठीक है, तो जो सैंतीस एतराज़ात इलेक्शन कमीशन ने लगाए हैं, क्या ये इतने बड़े एतराज़ात हैं कि हुकूमत उनको दूर नहीं कर सकती और बजाय इसके कि उन एतराज़ात पर बात करे सीधा ये कहना शुरू कर दिया आग लगा दें, ये हमें पता है कि किसके कहने पर चल रहा है, ये शरीफ बरादरान का है।
देखिए देखिए दो बातें हैं, दो बातें। <clears throat> शाजिया, अब अगर आप बात करने देंगी तो आवाम को पता चलेगा, क्योंकि आपने मेरा ख्याल जितना मेरा टाइम होगा उससे आधे से ज़्यादा आपने पहले अपना अदारिया दिखाया है और आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू हुकूमत के और इलेक्शन कमीशन दोनों के बारे में बहुत ही मुफस्सल तरीके से दे चुकी हैं।
जी प्लीज़, जी प्लीज़, जी। जी।
हमारी स्टेटमेंट्स भी सुना चुकी हैं, इमरान खान साहब से लेके वुज़रा तक, इलेक्शन कमीशन की भी बात कर चुकी हैं।
जी।
अब अगर आप मुझे जवाब देने देंगी तो अवाम को बेहतर पता चलेगा हमारा पॉइंट ऑफ व्यू।
जी।
अभी भी अगर आपकी कमेंट्री इस पे रहेगी तो फिर मुझे बोलने का मौका नहीं मिलेगा और मैं कोई बात आपके शो पे नहीं कर सकूंगा।
अब मैं चुप हूँ, दे दें जवाब।
जी, तो इसका जवाब यह है कि देखिए, हुकूमत ने पूरा वक्त दिया, हुकूमत ने पूरा वक्त दिया इलेक्शन कमीशन को। 2017 में ये कवानीन बने थे जो पाबंद करते थे इलेक्शन कमीशन को आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर, कि उन्होंने electronic voting machine और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके छोटे पैमाने पे पहले इलेक्शन करवाने हैं ताकि उनको फिर बड़े पैमाने पे किया जाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, वो एक बिल्कुल हमारे लिए बड़ा इज्जत का इदारा है, एक आईनी इदारा है, लेकिन जो उन्होंने गलत काम किया है उसके ऊपर तनकीद करना सबकी बनती है, जैसे किसी भी और इदारे पे बनती है उन पे भी बनती है। तो वो उन्होंने गलत ये किया कि 2017 से लेके ऑनवर्ड, अभी 2018 से ऑनवर्ड 50 के करीब ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं। क्या किसी एक में उन्होंने कोशिश की किसी किस्म की इन्वॉल्वमेंट लाने की टेक्नोलॉजी की? नहीं। उसके बजाय उन्होंने जो किया उसमें एक बहुत ही बड़ी उनकी आ, मैं ये ये कहूंगा बसद एहतराम, एहतराम के अंदर रहते हुए, कि उनकी बहुत ही ज्यादा टिल्ट नजर आया हुकूमत की जो पॉलिसी है उसके मुखालिफ। हमने तो इस पे मैनिफेस्टो हमारा है कि हमने रिफॉर्म्स करनी है, हम तो वोट इस पे लेके आए हुए हैं, तो हमारी तो पॉलिसी हम आज नहीं कह रहे, हम तो हुकूमत में आने से पहले से कह रहे हैं कि वोटिंग का निज़ाम चेंज होना चाहिए। हमने तो पिछली पूरी जो टेन्योर था नून लीग का, उसमें हमने, आपको याद होगा, धरना दिया, एहतजाज किया, हमने तो चार हल्के खिलवाने पे बात की। आपको पता हमारा तो माजी है, ये हमारे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा आईनी इदारा जिसकी जिम्मेदारी जो कवानीन है उसके अंदर रहते हुए फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाने हैं, उन्होंने उन कवानीन को ना माना, ना सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्शन थी उसको माना, बल्कि जब उन्होंने सैंतीस निकात दिए तो उसमें बड़ी आसानी से जो ऐसे मुद्दे थे जिनसे पता चल सकता था कि वोटिंग मशीन कितनी जरूरी, उनको बड़े आराम से उसमें से माइनस कर दिया।
ठीक है,
तो इसमें थोड़ी सी ये एक बददयानती नजर आती है। मसलन फिलीपीन के जो इलेक्शन हुए उसके अंदर जो लोगों का ट्रस्ट था, वो जो 2007 में पेपर वोट हुआ जैसे हमारा होता है, तो 35 फीसद लोग उसको ट्रस्ट करते थे। 2010 में जब उनके यहाँ evm आई तो 75 फीसद लोगों ने कहा इलेक्शन दुरुस्त हुए। 2019 में उन लोगों ने कहा तकरीबन 89 परसेंट, नब्बे फीसद लोगों ने कहा कि आप देखिए evm के आने के बाद उनके यहाँ चीजें बेहतर होती गई। इसी तरीके से जो इलेक्शन की पिटिशन हुई, वो जब पेपर का इलेक्शन फिलीपीन में होता था तो हजार से ज्यादा पिटिशन थी। जब पहली दफा evm लेके आए तो 49 पिटिशन थी। जब दूसरी दफा 2019 में evm लेके आए तो सिर्फ 11 पिटिशन थी, एक हजार से 11। जो आखिरी बात बताने लगा हूं वो सबसे इंपॉर्टेंट है।
ठीक है,
2007 में जब पेपर का इलेक्शन हुआ तो पाकिस्तान में भी कभी उस तरीके का खूनरेज इलेक्शन नहीं हुआ जो फिलीपीन में हुआ था। 2007 में 100 से ज्यादा प्रिजाइडिंग ऑफिसर कत्ल हुए। मैं क्या कह रहा हूं शाजिया, फिलीपीन में सौ से ज्यादा प्रिजाइडिंग ऑफिसर 2007 में कत्ल हुए, ठीक है।
ठीक है ठीक है, मैंने सुन लिया आपकी मिसाल, ठीक है, इसे अब लोग जस्टिफाई कर सकते हैं, बिल्कुल सही है।
और 2010 में जब evm आ गई, जब 2010 में evm आ गई तो जीरो कत्ल हुए, 2019 में evm आई तो जीरो कत्ल हुए। मीन लोगों की लड़ाई कम हुई, इलेक्शन पिटिशंस कम हुए, लोगों की जो कंफर्ट थी, जो लोगों का एतमाद था इलेक्शन पे वो बढ़ा।
अच्छा ठीक है, फिल ठीक है, फिलिपाइन की तो आप लोग मिसाल दे रहे हैं, सुन लेना आप।
और ये जो डाटा, ये जो डाटा इलेक्शन कमीशन को दिया गया, ये जो डाटा इलेक्शन कमीशन को दिया गया, ये उन्होंने चुप करके माइनस कर दिया, बड़ी कन्वीनियंस के साथ, अवाम के सामने नहीं लाए।
तो वो, वो सामने लेके आए आयरलैंड, इटली और फिनलैंड के सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात, वो कहते हैं कि इन ममालिक ने तो छोड़ा है, वहाँ क्या ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, वहाँ ये ऑपोजिशन है।
सैंतीस रकात में इसको हिस्सा ही नहीं बनाया। इलेक्शन कमीशन का काम ये था, वो और चीजें हैं, और चीजें शाजिया, इस पे, इस पे देखिए, देखिए शा, शाजिया एक सेकंड रुकिए।
जी।
अगर आपने इन तमाम चीजों पे बात करी है, पूरा घंटे का प्रोग्राम करिए, मैं कल आपके साथ बैठता हूं।
जी।
फिनलैंड में इंटरनेट इस्तेमाल हुआ, बहुत सारे मुल्कों ने बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जो उन्होंने बाद में चेंज की। हमने उन तमाम से सबक सीख के जो एक इस टाइम सबसे मुस्तनद टेक्नोलॉजी है वो हम इस्तेमाल कर रहे हैं। आप ये तो देखिए ना फिनलैंड की मशीन क्या थी और ये क्या थी। आपको पता है इंटरनेट के साथ जो चीजें लिंक होती हैं वो हैक हो जाती हैं। इस तरह तो बहुत सारी चीजें पूरी दुनिया के अंदर बहुत सारी कंपनीज को फाइन होते हैं।
बिल्कुल। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो सैंतीस निकात हैं, जब इलेक्शन कमीशन ने ये सामने रखे, क्या ये मुश्किल था इन एतराज़ात को दूर करके उनको राजी करना?
अभी वॉक्सवैगन को अमेरिका के अंदर फाइन हुआ था। जी जी
मुश्किल थे इन एतराज़ात?
नहीं, उसमें बहुत सारे, उसमें बहुत सारे बददयानती के ऊपर मबनी चीजें हैं ना। मैंने आपके सामने खिदमत पे अर्ज किया कि जो पूरा के पूरा कंडक्ट था उसमें सारे का सारा, कि जो evm के प्रो उस उसके अंदर जो मुस्बत बातें थी वो शामिल नहीं की गई, तमाम मनफी बातें जिनका कोई लेना देना नहीं है, टर्नआउट बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, और बहुत सारी बातें जिनका evm के साथ कोई लेना देना नहीं है डायरेक्टली, उनको शामिल किया गया, सिर्फ मुखालफत पर आए मुखालफत। तो जब यह हुकूमत को कंफर्म हो गया, हुकूमत ने बहुत रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया। आपको याद होगा कि जिस तरीके से रातों रात हुकूमत मुखालिफ जो चीजें थी उन पर रातों रात एक्शन होता था, जो हुकूमत के,
अच्छा, आपको क्या लगता है शरीफ बरादरान के साथ करीबी ताल्लुकात होने की वजह से ये सब कुछ ऐसा कर रहे हैं, ये लग रहा है आपको?
ये तो आपको पता होगा, मैं मैं जाती तौर पे इस चीज को नहीं जानता।
ये ये तो हुकूमत बात करती है ना, ये
आजम सवाती साहब ने कहा तो उनको बिल्कुल इस बात का पता होगा। जी
ये तो आपके वुज़रा बात करते हैं ना, सब लोग बात करते हैं ना हुकूमत में चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के हवाले से।
क्या कह रहे? नहीं नहीं होगा, आजम सवाती साहब ने कहा है तो जरूर होगा, मैं डिनाई नहीं कर रहा। मैं जाती कैपेसिटी में नहीं जानता कि इनके कितने रिलेशनशिप में, लेकिन उन्होंने उन्होंने एक प्लेटफॉर्म पे कहा है, बिल्कुल उन्होंने फॉर्मल तरीके से कहा है कि लुक छुप के नहीं कहा, तो बिल्कुल होगा इनके रिलेशनशिप।
तो।